नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, हर एक बच्चा, हर एक पेरेंट्स इसी के ऊपर हमें बार बार क्वेरीज लिख रहे थे कि जर्मनी की बैचलर डिग्री वाले स्टूडेंट्स की appointment कब खुलेंगी। This is a very good news. अगर आपने जर्मन का स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करना है या जर्मन की स्टूडेंट वीज़ा की appointment लेनी है, कौन से वाले, बैचलर वाले बच्चों के लिए ये बहुत ही गुड न्यूज़ है कि जर्मन गवर्नमेंट ने अपने जो स्लॉट है बैचलर वाले स्टूडेंट्स के लिए ओपन कर दिए हैं, क्योंकि पहले उन्होंने सिर्फ उन बच्चों के ओपन किए थे कि जिनके प्लस टू में जो परसेंटेज हैं 90 या 90 से ज़्यादा हो, उनको ही वो appointment दे रहे थे। तो आज की डेट में जर्मन गवर्नमेंट ने उन सब बच्चों के लिए appointment के स्लॉट ओपन कर दिए हैं कि अगर आपने जर्मन में बैचलर डिग्री करने के लिए जाना है with condition, without conditional admission letter के साथ, तो आप अपने जो appointment ले सकते हैं। लेकिन फिर बता दूं, बैकलॉग बहुत बड़ा पड़ा हुआ है जर्मन का, क्योंकि जर्मन भी वर्ल्ड की ऐसी फोर्थ डेस्टिनेशन है, यहाँ पर maximum international students higher studies के लिए जाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी रिलीफ है उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि पिछले साल से बैठे हुए थे, अपनी लाखों की फ़ीसें वहाँ की प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में भेजी हुई हैं। तो मैं हर एक वीडियो में बार बार एक ही वर्ड को रिपीट करता हूँ कि अगर आपने जर्मन में जाना है फॉर हायर स्टडी, सिर्फ थिंक अबाउट वहाँ की जो पब्लिक या गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़। तो हमारे जितने भी जर्मन के एडमिशन्स आए हैं सारे के सारे वहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में हमने ऑर्गेनाइज़ करके दिए हुए हैं। उसका क्या बेनिफिट है, एक तो वहाँ पर पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ की कोई फ़ीस नहीं है, क्योंकि किसी भी बच्चे ने not a single penny, not a single cent वहाँ की किसी भी यूनिवर्सिटीज़ में भेजा हुआ है, जो भी हमारे साथ स्टूडेंट्स का केस चल रहा है, चाहे बैचलर चाहे मास्टर डिग्री के लिए। तो एक सबसे बड़ा ये बेनिफिट है, चाहे उसका कंडीशनल एडमिशन आया है चाहे अनकंडीशनल आया है। हाँ, अगर आपका कंडीशनल एडमिशन आया है वहाँ की बैचलर डिग्री के लिए, तो हम वहाँ का जो फाउंडेशन प्रोग्राम भी है वहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटी के इनसाइड कैंपस के अंदर करवाते हैं। तो उसकी अगर लैंग्वेज की फ़ीस है या फाउंडेशन प्रोग्राम की फ़ीस है वो भी बहुत जेन्युइन है, अप टू 2500 यूरो से 3000 यूरो की है, जो कि आपने मंथली पे करनी है, वो भी वहाँ पहुँचने के बाद। तो ऐसी जो चीज़ें हैं वो ही कर सकते हैं जो एक्सपीरियंस लोग हैं। तो बैचलर डिग्री वालों के लिए ये बहुत बड़ी रिलीफ है, वो इमीडिएटली अपनी कंसर्न यूरिडिक्शन की जो बीएफएस है जर्मन का, उनसे कॉन्टैक्ट करना स्टार्ट कर दें अपनी appointment के लिए, क्योंकि उनके फेब तक के स्लॉट ऑलरेडी बुकड हो चुके हैं। तो दूसरा फैमिली रियूनियन, फैमिली रियूनियन में एक तो जनरल फैमिली रीयूनियन है उनकी भी स्लॉट्स ऑलरेडी ओपन हो चुकी हैं। पिछली वीडियो में मैंने डाला था कि हमने फैमिली रीयूनियन के तीन चार केसेस की डेट्स लेकर दी है अपने क्लाइंट्स को। तो फैमिली रीयूनियन के अंदर भी मेरे पास दो तीन कैटेगरीज है। एक तो ब्लू कार्ड वाले, जो ब्लू कार्ड वाले उन्होंने अपने फैमिली स्पाउस की Visa appointment लेनी है तो उनके भी स्लॉट खुल चुके हैं। और जो डिपेंडेंट हैं, जिनके पास ZAV लेटर है वहाँ का, जिन लोगों के पास ZAV लेटर है या ZAV जॉब कॉन्ट्रैक्ट है जर्मनी के अंदर, उन्होंने अपनी अपॉइंटमेंट लेनी है या उनके डिपेंडेंट ने अपॉइंटमेंट लेनी है, उनके भी स्लॉट ऑलरेडी ओपन हो चुके हैं। इसी तरीके से कुक कैटेगरी वालों के भी स्लॉट्स जर्मन एम्बेसी ने खोल दिए हैं। तो ये जितनी भी मैंने कैटेगरीज बोली हैं, अगर इन किसी भी कैटेगरी वाले ने अपनी जर्मन की जो Visa appointment लेनी है तो वो Crown Immigration से भी संपर्क कर सकता है। तो Crown Immigration आपको उसमें असिस्ट कर सकती है, हेल्प कर सकती है। तो और इसके अलावा मास्टर के अनकंडीशनल स्टार्टिंग से ही खुले हुए थे, तो अनकंडीशनल और कंडीशनल भी ओपन हो चुके हैं। अगर आपका मास्टर का कंडीशनल एडमिशन आया हुआ है जर्मन से, तब भी आप Crown Immigration से संपर्क करें, Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकता है। तो जर्मन से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, चाहे आपने वहाँ हायर स्टडीज़ के लिए जाना है, चाहे आपको यहाँ पर अपॉइंटमेंट की प्रॉब्लम आ रही है, चाहे आपकी इंटरव्यू आ चुकी है, तो Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकता है। इवन अगर जर्मन का आपका स्टूडेंट वीज़ा ऑलरेडी रिफ्यूज़ भी हो चुका है, तब भी आप Crown Immigration से संपर्क कर सकते हैं। इवन जर्मन के बारे में, जर्मन का मैंने अभी कुछ दिन पहले स्कैम के बारे में बताया था कि बहुत सारे गलत एजेंट्स ने जर्मन का स्टूडेंट वीज़ा लेने की कोशिश की है फेक एजुकेशन डॉक्यूमेंट लगाकर, इवन फेक ब्लॉग्ड अकाउंट लगाकर, इवन फेक वहाँ के एडमिशन लगाकर। उसके बारे में भी मैंने कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी थी। अगर आप उस टाइप की भी प्रॉब्लम से सफ़र हैं तो तब भी आप हमें संपर्क करें, हम आपको बेस्ट से बेस्ट सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं। तो जर्मन से रिलेटेड अगर आपकी किसी भी टाइप की क्वेरी है, इवन आप इनसाइड जर्मन के अंदर बैठे हुए हैं, अगर वहाँ पर अपनी यूनिवर्सिटी चेंज करना चाहते हैं, प्राइवेट से गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में आना चाहते हैं, तब भी Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकते हैं। इवन आप ईयू के किसी भी कंट्री में लोकेटेड हैं या शेंगन की किसी भी कंट्री में लोकेटेड हैं या वर्ल्ड की किसी भी कंट्री में है, वहाँ से जर्मन में फॉर हायर स्टडीज़ के लिए जाना चाहते हैं, वहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में जाना चाहते हैं, Crown Immigration से संपर्क करें। Crown Immigration आपको लॉट ऑफ ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकते हैं आपकी प्रोफाइल देखने के बाद। तो लास्टली मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.